सिद्ध शक्ति पीठ श्री देवी तालाब मंदिर में गौसेवा मिशन की अध्यक्ष स्वामी कृष्णानंद जी की अध्यक्षता में 19 जुलाई से 27 अगस्त तक 40 दिवस्रिय अखंड संकीर्तन दिन रात किया जा रहा है जिसमें सर्व प्रथम दोपेहर 4 बजे से लेकर साएं 6 बजे तक सामोहिक सुंदरकांड पाठ किये गए जिसके पश्चात साएं 6 बजे से लेकर रातरी 9 बजे तक श्री हरी नाम संकीर्तन एवं संथ समाज द्वारात सत्संग किया गया इस तोरान स्वामी कृष्लानंद जी ने अपने प्रवच्चनों के माध्यम से उपस्थित भक्तों का मार्ग दर्शन भी किया उन्होंने कहा कि मात्रित्व भाव से सेवा करने और गाय की शरण लेने से शरीर और मन के दुख कम होते हैं सनातन धर्म में हर घर में गाय होनी चाहिए इस मौके पर असंख्य भक्त जन मौजूद रहें जालंधर से हलचल के लिए कैमरामेन प्रबजोत सिंग के साथ कुष्चावला की रिपोर्ट एक बारी परमात्मा आयो निर्दारित कर रहे थे जिसको जितनी आयो चीए दे जाओ तो माना वोला महराज बीस वर्स काफी है इसी में मैं अपना जीवन यापन करूँगा इधर जब मिर्ति लोग में आया जब वह बीस वर्स का हुआ पैदा हुआ थोड़े सस्कार शीखे विद्याग्यन किया जब साधी का समय होने को आया तो तुरंत मिर्दि को प्राप्त होने लगे क्योंकि बीस वर्स ही आयू मांग के लाया है तुरंत दोड़ा, क्योंकि हमारे पास में अन्य योनियों के पिक्षा इस बुद्धी भगवान ने विसेश दी रहे, इसलिए हम मानों मनुष से कहलाते हैं, यहाई योनी, 84 लाख योनी में सबसे स्त्रेश्ट योनी है, बागी भूपदार का आजी तो अन्य योनियों में भी है, तो तुरंत मानों दोड़ता हुआ ब्रमाजी के पास में गया, कि माहराज, मुझे उमर और चाहिए, किर्पा करें, ब्रमाजी बोले कि जब मैं आयू, इन्हें धारित किया, बाट रहा था, तब तो आप बीस ही लेके गए, तो एक बैल परेशान हो करके आ रहा था उससे, महराज, मेरी उमर जादा कर दी है, आपने, ने कम चाहता हूँ, ब्रमाजी बोले लेको, यह लालची मनुस्या आया हुआ है, इसको दे दे, बैल बोला महराज, मेरी पीस वर्स आयू कम कर दीजा, बुले जैगो माता, तो मनुस्या, बीस वर्स, बैल की आयू लेकरके, इस भूमंडल पर आया, अब तो बड़े प्रेम के साथ में, चालीस वर्स उसकी आयू होगी, जीवन यापन किया, साजी ही भी, छोड़ छोड़े बच्चे हुए, फिर उसका देहान तो हो गया, पिराँ जैराँ जैराँ, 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 बार फिराँ,